Morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। बिहार दरोगा और 68th BPSC को जो भी छात्र टारगेट करके बैठे हैं उनके लिए डेली सुबह 10 बजे ये सब्जेक्ट वाइज यानी टॉपिक वाइज भी कह सकते हैं इसे सार संग्रह लेकर आ रहे हैं। हर एक टॉपिक को वही क्लियर कर रहे हैं जहां से प्रश्न आ रहे हैं एग्जाम में। तो अगर अभी तक आप लोगों ने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो उसका हमने एक प्लेलिस्ट बना रखा है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से क्लिक करके सारे वीडियो देखिए जरूर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 40 प्रश्न लेकर आते हैं, इससे बाहर क्वेश्चन उस टॉपिक से नहीं पूछा जाता है। अक्सर पिछले कई सालों से देखा गया है कि इन टॉपिक से क्वेश्चन आए हैं परीक्षाओं में, तो इसका एक समझ लीजिए कि रिवीजन पार्ट ही चल रहा है आपके लिए। तो बिहार दरोगा 68वीं BPSC के साथ साथ जो भी छात्र Bihar SI सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं वो भी इस वीडियो को जरूर देख सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं और आज का हमारा जो टॉपिक है ये है संपूर्ण ब्रह्मांड और हमारा सौरमंडल। जी हाँ, जहां पे हम लोग कुछ प्रश्न ऐसे देखेंगे जिसमें कि सौरमंडल को एक दृष्टि में देख लेंगे, कौन-कौन से ग्रह है, कौन किसको कौन सा ग्रह कहते हैं, पीला ग्रह किसको कहते हैं, नीला ग्रह किसको कहते हैं, लाल ग्रह किसको कहते हैं, हरा ग्रह किसको कहते हैं, ब्रह्मांड की आयु क्या है, खगोलीय दूरी की मात्रा को क्या कहते हैं, और अगर देखें तो सूर्य से, सूर्य के अनुसार जो है हमारे जो सौरमंडल में जितने ग्रह हैं उनको सूर्य से दूरी कितने हैं, घटते क्रम में बताना है और बढ़ते क्रम में बताना, इन सभी टॉपिक से आपकी परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इन्हीं सभी टॉपिक के क्वेश्चन भी देखेंगे, साथ ही साथ आपको एक वन लाइनर, यहाँ पे वन लाइनर जो है नोट्स के तौर पे रिवीजन भी कराएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं, लेकर चलते हैं उन प्रश्नों पे। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, जी हाँ, और एक शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि वो भी छात्र फ्री में तैयारी कर सके जो घर बैठे अपनी परीक्षाओं की तैयारी कर रहा है। जी हाँ, यहाँ पे मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा, जो भी छात्र देखिए बिहार सिपाही बिहार दरोगा का तैयारी अगर कर रहा है तो उसको कहीं कोचिंग ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है। मुझे लगता है कि यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे टीचर हैं जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में पढ़ा रहे हैं अभी भी। वैसे तो ये सारी चीज़ें बदल रही हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि कहीं भी आपको हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार या दस हज़ार देकर तैयारी करने की ज़रूरत है। जितनी चीज़ें हम लोग अपने चैनल पे दे देते हैं उतना आपके लिए सफिशियंट होता है। बस आपको अपनी तैयारी के लिए सीरियस होना पड़ेगा, नोट्स बनाना पड़ेगा, खुद से नोट्स बनाइए, बैठिए पढ़ाई करने तो खुद से नोट्स बनाइए उसका। तो ये काम छोटा सा कीजिएगा। देखिए आपके एग्जाम के डेट आते आते तक आपका पैसा बहुत बच जाएगा। बहुत सारे टॉपिक हम लोग कराते हैं फ्री में, विश्वास नहीं होता होगा आप लोगों को तो जाके चैनल पे देखिए, उठाकर हमारे प्लेलिस्ट को देखिए। हर बार नए टेस्ट सीरीज भी कराए हैं, हर बार आपको टॉपिक वाइज भी क्यूज करवाए हैं, बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए होता है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे, है ना, और पहले प्रश्न पर लेकर चलते हैं। तो ब्रह्मांड का अध्ययन क्या कहलाता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है परीक्षा में दोस्तों, BPSC का क्वेश्चन है ये, दिए ब्रह्मांड का अध्ययन क्या कहलाता है। तो अगर आप ऑप्शन नंबर कॉस्मोलॉजी के साथ जाते हैं तो आपका उत्तर ए होता है, is the correct answer. Note कर सकते हैं यहाँ पे दोस्तों, ब्रह्मांड के अध्ययन को क्या कहते हैं, बिल्कुल आंसर कीजिएगा कॉस्मोलॉजी कहते हैं। अच्छा देखिए, खगोल विज्ञान की अगर हम बात करें, खगोल विज्ञान एक ऐसी शाखा है, क्योंकि परिभाषा हम लोग बचपन में ऐसी पढ़ते थे ना कि बताइए कि इसके बारे में क्या जानते हैं, है ना, ब्रह्मांड विद्या के बारे में क्या जानते हैं। तो खगोल विज्ञान की एक ऐसी शाखा यानी कि ब्रांच जिसमें कि ब्रह्मांड से जुड़ी तमाम बातों का अध्ययन किया जाता है, इसमें ब्रह्मांड के बनने की प्रक्रिया के बारे में भी जानकारी दी जाती है। और यही परिभाषा जो है आप एनसीईआरटी का जो बुक उठाएंगे, एनसीईआरटी का, N C E, N C, N C E R T है ना, एनसीईआरटी का जो बुक उठाएंगे महेश कुमार बर्णवाल वाली, तो यही परिभाषा वहां पे दिया गया है। तो आप लोग भी अगर बुक लेना है Geography का कोई, तो एनसीईआरटी जो आता है बुक दोस्तों महेश कुमार बर्णवाल की, वो आप बुक ले सकते हैं दोस्तों, आपके लिए बेहतरीन बुक होगी। और आपके वो मेंस में भी, जिसका Geography मेंस होता है, है ना, ऑप्शनल पेपर होता है, उसके लिए भी फायदा करेगा। सवाल नंबर दो पे चलते हैं दोस्तों, आंसर कर लीजिएगा यहाँ पे। बिग बैंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? बिल्कुल उत्तर करेंगे दोस्तों यहाँ पे George Lemaitre is the correct answer, note कर सकते हैं। बिग बैंग यानी कि बम विस्फोटक जैसा विस्फोट नहीं, बल्कि प्रारंभिक ब्रह्मांड के कण टूटे थे। जहां अंतरिक्ष में अगर बात करें तो अंतरिक्ष में फैला हुआ वो छोटा छोटा कण जो कि एक दूसरे को बहुत दूर तक ले गया, इस सिद्धांत को जी हाँ बिग बैंग थ्योरी के नाम से जानते हैं। तो आंसर यहाँ पे कर लीजिएगा दोस्तों, जॉर्ज लेमेंटर यहाँ पे उत्तर हो जाएगा, B is the correct answer. सवाल नंबर तीन पे चलते हैं, सबसे बड़ा तारामंडल कौन है? ठीक है, तारामंडल देखिए ताराओं का संग्रह, जी हाँ आंसर कीजिएगा दोस्तों तीसरे का यहाँ पे, जी हाँ। वैसे बहुत सारी जगह जो है ना आपको हाइड्रा देखने को मिलेगा, है ना, हाइड्रा देखने को मिलेगा बहुत सारी जगह, लेकिन आंसर यहाँ पे कीजिएगा सेंटोरस, अगर ऑप्शन में ये है तो ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन में तो है भाई, तो थर्ड का उत्तर यहाँ पे आप लोग सी कर लीजिएगा। हाइड्रा जो है दोस्तों जो तेरह सौ तीन वर्ग डिग्री का मापक को उसका रखा गया और सौ डिग्री से अधिक लंबा भी था। और सेंटोरस जो है सबसे प्रकाशमय तारामंडल भी है, ये कहा जाता है, ठीक है। सेंटोरस जो है ये सबसे प्रकाशमय तारामंडल भी है। और क्रक्स, जिसे दक्षिण क्रक्स के रूप में भी जानते हैं दोस्तों, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से स्टार मार्क आप लगा सकते हैं। सवाल नंबर चार पे चलते हैं, किस ग्रह के पास कोई उपग्रह नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर कीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे बुध के पास नहीं है और शुक्र के पास नहीं है, ठीक है। हमारे सौरमंडल का ये दो ग्रह है दोस्तों, ये भी ग्रह है हमारे सौरमंडल का, लेकिन ये दोनों ग्रह के पास कोई इसका उपग्रह नहीं। जैसे कि पृथ्वी के पास क्या है, चंद्रमा है, उसी तरह अन्य ग्रहों के भी उपग्रह हैं, लेकिन यहाँ पे बुध और शुक्र का नहीं है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। सी ऑफ ट्रंक्विलिटी क्या कहलाती है?
बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, ये एक्चुअली कहाँ पर स्थित है ये पूछा गया है, सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी। तो आंसर कर लेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव का, यहाँ पे चंद्रमा पे है। ठीक है, B is the correct answer, note कर सकते हैं। सवाल नंबर छः पे चलते हैं, ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा क्या कहलाता है? ये बिहार दरोगा का प्रश्न है, आया हुआ है प्रश्न में, बिहार ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा क्या कहलाता है? तो उत्तर कीजिएगा दोस्तों, जी हाँ, अभिनव तारा के रूप में इसको हम लोग जानते हैं। क्या? अभिनव तारा, सुने होंगे, ये क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाया भी है, है ना। देखिए किसी तारों का जो जीवन काल होता है ना, पूरा हो जाने के बाद वो एक भयंकर धमाके के साथ यह उसका मलबा जो है ब्रह्मांड में फैल जाता है। इस भयंकर विस्फोट को हम लोग यह सुपरनोवा भी कहते हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा अभिनव तारा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सात पे आंसर करेंगे। किनके बीच की औसत दूरी को खगोलीय एकक कहा जाता है? सेवन का उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे पृथ्वी से सूर्य के बीच की दूरी को हम लोग जो मापते हैं, क्योंकि हम लोग तो पृथ्वी पर रहते हैं, तो हम लोग किसी भी पिंड का, है ना, किसी भी खगोलीय पिंड के बीच की जो दूरी मापते हैं उसको खगोलीय एकक कह रहते हैं। ठीक है, याद रखिएगा, यह खगोलीय इकाई कहते हैं उसको। और पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी जो है लगभग लगभग one forty nine crore five nine seven lakhs eight seven zero thousand, है ना, ये दूरी है उनकी पृथ्वी से सूर्य की, ये किलोमीटर में है लगभग, है ना। या पृथ्वी और सूर्य के बीच की औसतन दूरी मापी गई है, यह दूरी पृथ्वी की कक्षीय अवधि के दौरान भिन्नता भी पाई जाती है, है ना। कक्षीय दूरी यानी कि उनके कक्ष से अगर मापेंगे तो कुछ भिन्नता भी अलग भी होगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों आठ पे आंसर करेंगे। यहाँ पे प्रकाश वर्ष मात्रक है, तो ये जो है मात्रक है, ठीक है, प्रकाश वर्ष जो है एक मात्रक है। अब ये प्रकाश वर्ष से हम लोग क्या मापते हैं भाई, तो दूरी को मापते हैं। आंसर क्या कर लीजिएगा, आठ का उत्तर ए हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, अगले सवाल पे चलते हैं, सवाल नंबर नाइन पे आंसर कर लीजिएगा। सूर्य की ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों, यहाँ पे नाभिकीय संलयन है। ये क्वेश्चन बिहार दरोगा में पूछा गया है, B is the correct answer. नाभिकीय संलयन का उत्पन्न जो है होता है दोस्तों, परमाणु संलयन तब होता है जब दो हाइड्रोजन परमाणु मिलकर एक हीलियम परमाणु बनाता है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, नाभिकीय संलयन। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दस पे आंसर करेंगे। एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी क्या है? बिल्कुल उत्तर कीजिएगा दोस्तों, प्रकाश वर्ष कहते हैं उसको, C is the correct answer. और प्रकाश वर्ष जो है इकाई है दूरी का। ठीक है, एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई होती है। और एक प्रकाश वर्ष में अगर एकल पृथ्वी की बात करें तो छः ट्रिलियन मील यानी कि लगभग 9.7 ट्रिलियन किलोमीटर की दूरी तय करता है ये। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों इलेवन पे आंसर कर लेंगे। गॉड पार्टिकल क्या कहलाता है?
बिल्कुल उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों, ये हिग्स बोसान कहलाता है। जी हाँ, नोट कर लीजिए, गॉड पार्टिकल का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो हिग्स बोसान है, इसका वैज्ञानिक नाम है ये। और आपको बता दें कि गॉड पार्टिकल की खोज जो है हम जान सक, यहाँ पे बताएंगे हिग्स बोसान नामक एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने ही किया था, तो इनके नाम से ये जाना जाता है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे बारह पे आंसर करेंगे। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है। सूर्य का प्रकाश, देखिए क्वेश्चन आया हुआ है, Bihar SI का क्वेश्चन है ये, है ना, Bihar SI में ये क्वेश्चन पूछा गया है। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर कितनी देर में पहुंच जाता है या पहुंचता है या आता है? तो उत्तर कीजिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह का आठ दशमलव तीन मिनट में। ठीक है, आंसर कर लीजिएगा, C is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं तेरह पे दोस्तों आंसर कर लेंगे। गैनीमेड किसका उपग्रह है? गैनीमेड किसका उपग्रह है? तो जैसा कि मैंने आपको बताया ना, जैसे पृथ्वी का उपग्रह कौन है? चंद्रमा है। उसी तरह जो है गैनीमेड जो है ये दोस्तों किसका उपग्रह है? तो ये है दोस्तों बृहस्पति का। जी हाँ, गैनीमेड हमारे सौरमंडल के पांचवा जो ग्रह है, बृहस्पति जो है हमारा पांचवा ग्रह है। और आपको बता दें कि ये आ, सबसे बड़ा उपग्रह है इसका, गैनीमेड पूरे सौरमंडल का भी सबसे बड़ा उपग्रह है ये। ठीक है, इसका व्यास लगभग बावन सौ अड़सठ किलोमीटर का है, है ना, तो इसको ध्यान रखिएगा। लगभग ये तो मतलब ऐसा है गैनीमेड की बुध ग्रह से भी बड़ा है, आठ प्रतिशत आठ प्रतिशत बड़ा है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चौदह पे आंसर कर लीजिएगा। एक पार्सेक बराबर होता है, बिल्कुल देखिए चौदह का उत्तर कर लीजिएगा यहाँ पे बी, थ्री पॉइंट टू सिक्स प्रकाश वर्ष, क्योंकि ये प्रकाश वर्ष में पूछा गया है तो आंसर बी। पार्सेक भी एक इकाई है दोस्तों दूरी मापक का। सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह कौन सा है? ये भी क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में, तो बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों। जी हाँ, सेरेस है। तो देखिए जितने भी प्रीवियस ईयर वाले छात्र तैयारी करते हैं, पेपर पढ़ते हैं, बहुत जरूरी है उनका पढ़ना, खासकर ऐसे टॉपिक्स के लिए जहां से क्वेश्चन बहुत ही मतलब स्टैटिक्स होते हैं कि वो आने ही आने हैं और वो चेंज नहीं होते हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों सोलह पे आंसर कीजिएगा। टाइटन जो है किस ग्रह का उपग्रह है? टाइटन जो है किस ग्रह का उपग्रह है? बिल्कुल याद रखिएगा ये शनि ग्रह को, ठीक है, शनि ग्रह को। आंसर क्या कर लेंगे? शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह है ये टाइटन। आपको बता दें कि ऊपरी वायुमंडल में अगर देखें तो जीवन से जुड़े एक महत्वपूर्ण कारक की खोज भी किया गया है यहाँ पे, ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे। अगले सवाल पे चलते हैं। अगले सवाल पे चलते हैं दोस्तों, सूर्य की सतह का तापमान कितना होता है? सूर्य की सतह का तापमान कितना होता है? आंसर कमेंट के सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, it's a छः हजार डिग्री सेल्सियस। नोट कर लेंगे, C is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों अठारह पे आंसर करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अपने अक्ष पर सबसे तेज गति से परिभ्रमण करने वाला ग्रह कौन सा है?
आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, it's a D, यानी कि बृहस्पति ग्रह सबसे तेज ग्रह मतलब वो करता है, भ्रमण करता है, भ्रमण करता है अपने अक्ष पे ही, ठीक है। तो आंसर कर लीजिएगा यहाँ पे अठारह का डी, जी हाँ नोट कर लीजिएगा। अच्छा, लेकिन और बात ध्यान रखिएगा, अगर ये पूछे क्वेश्चन पूछेगा कि सबसे आ, जल्दी कौन कर लेता है, क्योंकि सूर्य के नजदीक होने के चलते जो है बुध ग्रह जो है वो सबसे अपने अक्ष पे जो है परिभ्रमण कर लेता है, सूर्य का परिक्रमा कर लेता है। लेकिन अपने अक्ष पे पूछा गया है, इसलिए ध्यान रखिएगा सबसे तेज गति से परिभ्रमण करने वाला जो है ग्रह है बृहस्पति ग्रह है, ठीक है। और ये जो है बुध ग्रह जो है मात्र अट्ठासी दिन में जो परिक्रमा कर लेता है, औसतन गति इसका सैंतालीस दशमलव तीन छह किलोमीटर प्रति सेकंड का है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे आंसर कर लेंगे। सबसे चमकीला ग्रह कौन है? तो बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है, शुक्र ग्रह को अन्य नामों से भी जाना जाता है, इसके उपनाम है। जी हाँ, सबसे चमकीला ग्रह, सबसे गर्म ग्रह और पृथ्वी की जुड़वा बहन भी कहते हैं इसको, शुक्र को। C is the correct answer, note कर सकते हैं यहाँ से। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न पे, सवाल नंबर बीस पे। अगला सवाल है कि एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है। अब ये भी क्वेश्चन BPSC का, बिहार दरोगा का सब पूछा गया प्रश्न है, तो आंसर सोच समझ के यहाँ से कीजिएगा। बीस का उत्तर कर लीजिएगा डी, जी हाँ, यानी कि एक प्रकाश वर्ष जो है लगभग नौ सौ नौ दशमलव चार छः into ten to the power fifteen metre होता है, या फिर लगभग कहीं कहीं अक्षीय, मैंने आपको क्या बोला, जो इनके कक्षीय कक्षीय से लेकर उनके खगोलीय पिंडियों तक मापने के जो प्रक्रिया होता है, तो ये इतना भी हो सकता है और इतना भी हो सकता है, तो ये और बी दोनों यहाँ पे उत्तर हम कर सकते हैं। तो आंसर यहाँ पे हम डी चूज करेंगे। यहाँ पे सवाल नंबर इक्कीस पे चलते हैं। आकाश किसके कारण नीला दिखाई देता है? उत्तर करेंगे दोस्तों परिक्रमण के चलते, ठीक है, आंसर कर लेंगे C is the correct answer, note कर सकते हैं। जी हाँ, नीले रंग के अधिक जो होता है परिकिरण होता है, जिसके कारण जो है नीला प्रकाश की तरंग दैर्ध्य जो है अन्य प्रकाश की तुलना में कम होता है, जिसके चलते क्या होता है कि नीला प्रकाश जो होता है पृथ्वी के वायुमंडल में हवा में छोटे छोटे जो अणु होते हैं उन दिशाओं में दिखाई देते हैं, जिसको कि प्रकीर्णित होता है और उसके चलते वो नीला दिखाई देने लगता है। तो परिकिरण जो है is the correct answer, note कर सकते हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों बाईस पे आंसर कर लेंगे। यहाँ पे क्षुद्र ग्रह जो है दो ग्रहों के बीच के स्थित होता है, ये कौन कौन सा वो ग्रह है? बिल्कुल उत्तर कीजिएगा दोस्तों, मंगल और बृहस्पति में जो है सबसे ज्यादा क्षुद्र ग्रह देखे जाते हैं, ठीक है ना, एस्ट्रॉयड, ठीक है, नोट कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पे C is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं तेईस पे दोस्तों, आंसर कर लेंगे। यहाँ पे ब्रह्मांड का मौलिक कण होता है, ब्रह्मांड का मौलिक कण है, ब्रह्मांड का मौलिक कण क्या है भाई, आंसर करेंगे यहाँ पे।
देखिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है सारे। ब्रह्मांड का मौलिक कण है एग्जैक्टली, हिंग बोसान, ठीक है, नोट कर सकते हैं दोस्तों, D is the correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे चौबीस पे, चंद्रमा किस ग्रह का एकमात्र उपग्रह है? पृथ्वी का, नोट कर सकते हैं यहाँ से। सवाल नंबर चलते हैं पच्चीस पर दोस्तों, भोर या सांझ का तारा किस ग्रह को कहते हैं? ये क्वेश्चन आ चुका है, स्टार मार्क लगा लीजिएगा, पच्चीस का उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों, बी शुक्र ग्रह को हम लोग इस नाम से भी जानते हैं, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों अगले छब्बीस पे आंसर कर लेंगे यहाँ पे। भूस्थिर भूस्थिर उपग्रह को कितनी ऊंचाई पर स्थापित किया जाता है? भूस्थिर उपग्रह को कितनी ऊंचाई पर स्थापित किया जाता है? तो लगभग छत्तीस हजार किलोमीटर पे। D is the correct answer, यहां से आप नोट कर सकते हैं। सवाल नंबर चलते हैं सत्ताईस पे दोस्तों, आंसर कर लेंगे। देखिए जो यान होता है ना, यान या उपग्रह, उसको हम लोग भू स्थिर उपग्रह कहते हैं। यान या उपग्रह कह लीजिए तो पृथ्वी की भू स्तरीय कक्षा में स्थापित किया जाता है, जिसकी मदद से जीएसएलवी जैसे जो रॉकेट हैं वो अंतरिक्ष में छोड़े जाते हैं, जो दो टन से अधिक भार वाले उपग्रह होते हैं। पृथ्वी से लगभग छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर उसको स्थापित किया जाता है, जो कि विषुवत वृत्त या फिर भूमध्य रेखा के सीध में ही रहता है। तो ये याद रखिएगा छत्तीस हजार किलोमीटर, ठीक है। अगला सवाल है दोस्तों प्लूटो। प्लूटो क्या है? तो प्लूटो एक ग्रह है, है ना, और ये बौना ग्रह है, बौना ग्रह के नाम से जाना जाता है। तो सत्ताईस का उत्तर आप यहाँ पर सी कर लीजिएगा, इज द करेक्ट आंसर. सवाल नंबर चलते हैं अट्ठाईस पे दोस्तों। अब देखिए प्लूटो का खेल जो है ना, प्लूटो का खेल जो है दो हज़ार पाँच और छः के दौरान जो है क्या हुआ कि हमारे सौरमंडल से नौवें ग्रह के रूप में जाना जाता था उससे पहले, लेकिन उसके बाद उसको बाहर कर दिया गया, एक बौना ग्रह इसको साबित कर दिया गया और उसको बाहर कर दिया गया। तो हमारे ग्रह कितने हैं अब? तो सौरमंडल में आठ ग्रह है, इसको ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है आपके परीक्षा में दोस्तों। इनसे जुड़े जितने भी सवाल होंगे आपके परीक्षाओं में उसको याद रखने की जरूरत है आपको, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं दोस्तों, सवाल नंबर उनतीस पे, जीवाश्म ग्रह के नाम से किसे जाना जाता है? बिल्कुल याद रखेंगे, उनतीस का उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे चंद्रमा को, D is the correct answer. जीवाश्म ग्रह के नाम से जानते हैं। सबसे कम समय में सूर्य की परिक्रमा कौन करता है? तो तीस का उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों बुध ग्रह। मैंने आपको बताया ना अट्ठाईस अट्ठासी दिन में ही ये कंप्लीट परिक्रमा कर लेता है, ठीक है। और 47.3 है ना, ये जो है किलोमीटर के स्पीड से जो है भ्रम परिभ्रमण करता है सूर्य का, सबसे कम दिन में ये कर लेता है। सूर्य का दीप्तिमान सतह क्या कहलाता है?
सूर्य का दीप्तिमान सतह जो है कहलाता है दोस्तों, याद रखिएगा। इकतीस का उत्तर यहाँ पे कीजिएगा, प्रकाश मंडल कहलाता है। B is the correct answer. पृथ्वी का बहन कौन कहता है, कहलाता है? तो मैंने बताया ना कि शुक्र ग्रह के बहुत सारे उपनाम हैं, तो सी शुक्र ग्रह इज द करेक्ट आंसर, जुड़वा बहन कहलाता है ये। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? देखिए ये क्वेश्चन मैंने अभी ऊपर आपको बताया था, तो एक सौ उनचास दशमलव छह मिलियन किलोमीटर की दूरी है दोस्तों। A is the correct answer, note कर सकते हैं। सूर्य, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों चौंतीस पे, सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है हमारे सौरमंडल का? तो आंसर कर लीजिएगा, it's a Shani ग्रह है, A is the correct answer. सबसे ज्यादा यहाँ पे जी हाँ बयासी, 82 उपग्रह है और बहुत सारे जगह पे आप लोग है ना बृहस्पति का भी देखेंगे, लेकिन है ना बृहस्पति पे टोटल 79 है। कितना है? 79 है। और सबसे ज्यादा ग्रह है, उपग्रह है सॉरी इसका, किसका भाई? तो 82 यानी कि शनि का, ठीक है, याद रखेंगे शनि ग्रह का। सवाल नंबर चलते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है परीक्षा में, ध्यान रखिएगा। 35 पे, आकाशगंगा की आकृति कैसी होती है? <clears throat> आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पर, जी हाँ सर्पिलाकार है, जी हाँ नोट कर लीजिएगा, कुछ इस तरीके से जो है आकाशगंगा हमारा बना हुआ है, ठीक है। आकाशगंगा जो दोस्तों क्षीर मार्ग या उसे गैलेक्सी के नाम से भी जानते हैं और ये हमारे सौर मंडल में ही स्थित है। आकाशगंगा आकृति में एक सर्पिलाकार यानी कि स्पाइरल गैलेक्सी है, जिसका एक बड़ा केंद्र जो है और उससे निकलता है और उसकी वक्र भुजाएं हैं, वक्र भुजाएं यानी कि सौरमंडल में फैली हुई हंस भुजा कहते हैं उसको, है ना, हिग हंस के बारे में जानते हैं तो, तो आंसर ए कर लीजिएगा। सबसे गर्म ग्रह, तो आंसर कीजिएगा शुक्र ग्रह। जी हाँ मैंने बोला आपको सबसे गर्म, सबसे चमकीला, पृथ्वी की जुड़वा बहन है, अन्य नामों से जाने जाते हैं शुक्र ग्रह। ग्रहों की गति के नियम में प्रतिपादक कौन है? बहुत ही एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है ये, ध्यान रखिएगा, आ सकता है आपकी परीक्षाओं में बिल्कुल। जी हाँ नोट कर लीजिएगा यहाँ पर दोस्तों, सैंतीस का उत्तर कर लीजिएगा सी, जोहानेस केपलर। सवाल नंबर चलते हैं अड़तीस पे, हमारा सौरमंडल या सूर्य जिस आकाशगंगा में स्थित है उसे किस नाम से जाना जाता है? तो आंसर कीजिएगा दुग्ध मेखला कहते हैं इसको, है ना, याद रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं उनचालीस पे, पृथ्वी की सबसे निकट स्थित ग्रह कौन सा है? तो याद रखेंगे शुक्र ग्रह है दोस्तों, डी इज सबसे निकट पृथ्वी के, है ना, पृथ्वी के पूछा गया, सॉरी मैं सूर्य समझा, तो ध्यान रखिएगा शुक्र ग्रह है, इसकी जुड़वा बहन कहलाती है ये शुक्र ग्रह और सबसे निकट का भी है। अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पे ग्रहों की, उसके बारे में अभी चर्चा करेंगे कि सौरमंडल में सूर्य के सबसे पास कौन है, उसके बाद कौन है, उसके बाद कौन है, आठ ग्रहों का जो स्थिति है वो किस तरीके से है वो हम अभी बात करेंगे जब इसके नोट्स के ऊपर चलेंगे। तो सवाल नंबर 40, चंद्रमा का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है कितने देर में? तो चंद्रमा का प्रकाश पूछा गया है तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन पूछा गया है 1.3 सेकेंड में पहुंचता है और सूर्य का प्रकाश 8.3 मिनट में पहुंचता है। ठीक है, ये सेकेंड में है, वो मिनट में है, क्योंकि ये तो इसका उपग्रह ही है ना। तारामंडलों का कुल संख्या कितना है? तारामंडलों की कुल संख्या है दोस्तों याद रखेंगे, जी हाँ 89, C is the correct answer. धूमकेतु कितने वर्षों के अंतराल पर दिखाई देता है? ये क्वेश्चन आया हुआ है बिहार दरोगा में, तो 42 का उत्तर कीजिएगा दोस्तों, 76 वर्ष के दौरान जो है धूमकेतु जी हाँ दिखाई देता है। सवाल नंबर चलते हैं 43 पे, सूर्य का मुख्य संगठक है, सूर्य का मुख्य संगठक है दोस्तों याद रखेंगे हाइड्रोजन और हीलियम दोनों ही, तो ए और बी वहां पे उत्तर कर सकते हैं आप लोग। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 45 पे, 44 पे, तारों का रंग किसका सूचक है? आंसर कर लीजिएगा, ये ताप का सूचक है, C is the correct answer, यहां से नोट कर लीजिएगा यहां से। और खगोल शास्त्र के अनुसार तारों के रंग और उसके तापमान का गहरा संबंध होता है, जिसके चलते आ, किसी भी तारे के रंग के सूचक उसके तापमान पे ही निर्भर करता है कि वो लाल दिखेगा, पीला दिखेगा या सफेद दिखेगा। ठीक है, अगले सवाल पे चलते हैं, पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा कौन सा है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, सूर्य है, is the correct answer, note कर सकते हैं। अब जो है यहाँ पे दोस्तों आपके लिए इससे टॉपिक से जुड़े हुए वन लाइनर नोट्स भी है यहाँ पे, जो कि आपको एक दृष्टि में इसको खत्म करना होगा देखकर, ताकि यहाँ से सारी चीजें जो आपने पढ़ी हैं, जो क्यूज किया है, वो आपको याद रह सके। तो रिवीजन के तौर पे ये नोट्स है वन लाइनर, फटाफट देखते हैं, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। पृथ्वी को घेरने वाला, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पृथ्वी को घेरने वाला आकाश ब्रह्मांड कहते हैं उसको। पृथ्वी का अध्ययन करते हैं हम लोग किसमें, तो कॉस्मोलॉजी में। ब्रह्मांड में लगातार प्रसार की घटना बिग बैंग जी हाँ थ्योरी पर निर्भर करती है। ब्रह्मांड की उत्पत्ति सर्वाधिक जो मान्य सिद्धांत है वो बिग बैंग थ्योरी पे ही निर्धारित है। तो ये चार क्वेश्चन आए हुए परीक्षा में, तो यहाँ से इंपॉर्टेंट है। महाविस्फोटक सिद्धांत कहते हैं बिग बैंग थ्योरी को, तो आ सकता है एग्जाम में। और जो भी छात्र हमारे YT Education के टेलीग्राम को अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं, ज्वाइन कीजिए। वहां पे आपको जो है ना डेली 10 बजे करंट अफेयर का क्यूज भी दे रहे हैं और 11 बजे फुल मॉक टेस्ट है ना, सुबह में full mock test GK GS आपका जो कि बिहार दरोगा Bihar SI के लिए बनाया जा रहा है, वो आपको साझा किया जा रहा है। तो यहाँ से जरूर जुड़ें जाके आप लोग अभी यहाँ YT Education के टेलीग्राम ग्रुप में भी और चैनल पे भी, जहाँ पे आपको ये पीडीएफ आपको शेयर किए जाएंगे। दोस्तों बिग बैंग सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था बेल्जियम के जॉर्ज लेमिंटर के द्वारा अठारह सौ चौरानवे से छियानवे के दौरान। इन्होंने आधुनिक खगोल शास्त्र का जनक भी कहा जाता है और कॉपरनिकस जो है पोलैंड के हैं, ये ध्यान रखेंगे। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि आधुनिक खगोल शास्त्र का जनक किसको कहा जाता है, तो कॉपरनिकस को कहा जाता है, जो कि पोलैंड से थे।
अगला सवाल है कि सौरमंडल का केंद्र और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है, ये सभी जानते हैं। ये किसने कहा था? तो कॉपरनिकस ने ही कहा था। अगला सवाल है क्वेश्चन की पृथ्वी जो है ब्रह्मांड का केंद्र है और सूर्य इसकी परिक्रमा करता है, ये किसने कहा था? तो ये टॉलमी ने कहा था, बट इसको गलत साबित किया इन्होंने, कॉपरनिकस ने। अच्छा, ग्रहों की गति का नियम का प्रतिपादन किया गया था, जी हाँ दोस्तों, जोहानेस केपलर के द्वारा, जो कि जर्मनी के थे, एक खगोल शास्त्र थे। ब्रह्मांड को लगातार विस्तार हो रहा है, जिसको बताया गया था एडविन हबल ने, जो कि 1920 में इसके बारे में जी हाँ शोध किया था। दोस्तों सौरमंडल का मुखिया सूर्य होता है, ये तो आपको पता है, ये सौरमंडल को दृष्टि से देखे जाएंगे, लेकिन इसको आगे हम लोग देखेंगे। फिलहाल यहाँ पे अन्य प्रश्नों पे चलते हैं। और सौरमंडल का विकास लगभग 4.5 अरब वर्ष पुराना है, यानी कि ये जो क्वेश्चन है एक्सपेक्टेड है, स्टार मार्क लगा लीजिएगा डबल स्टार के लिए। ब्रह्मांड का मौलिक कण जो कि हिग्स बोसान ने दिया था, जिनके नाम पे रखा गया, उसका एक छोटा सा कण है जिसका नाम हिग्स बोसान है। हिग्स बोसान का अन्य नाम दोस्तों God particle is the right answer, note कर सकते हैं। सर्न, सर्न जो है कहाँ स्थित है? जहां पे लार्ज हेड्रोन क्लोराइड कोलाइडर है ना, एलएचएस मशीन और द्वारा 2010 में हिग्स बोसान के निर्माण का प्रयास हुआ, तो ये दोस्तों जिनेवा में हुआ था, ठीक है, याद रखेंगे। अगले सवाल पे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है परीक्षा में आपके, तो एक एक करके सारे उत्तर जरूर दीजिएगा यहाँ पे आप लोग जितने भी छात्र यहाँ पे जुड़े हुए हैं। जी हाँ, अगला सवाल है कि ब्रह्मांड की आयु, ये क्वेश्चन पूछा गया है आपके परीक्षा में, ठीक है, तो ये आ सकता है आपकी परीक्षा में भी। तो 13 बिलियन वर्ष है दोस्तों, याद रखिए, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ये आएगा ही आएगा परीक्षा में। और डेली 10 बजे आप लोग जुड़िए हमारे साथ इस क्यूज में। ब्रह्मांड का व्यास 108 वर्ष प्रका, प्रकाश वर्ष होता है। दोस्तों ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाता है अभिनव तारा या फिर सुपरनोवा, जिसके बारे में मैंने क्वेश्चन आपको बताया। सुपरनोवा यानी कि मृत प्राय तारे की विस्फोटक अवस्था होती है, यानी कि फटने वाला ही होता है, या कोई भी जो है जो ब्रह्मांड है कभी ना कभी उसका विनाश होता है, तो वो उस समय जब विनाश होता है उसको सुपरनोवा के नाम से जानते हैं। एक वर्ष में प्रकाश वर्ष, प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी प्रकाश वर्ष कहलाता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। और अगला प्रश्न है दोस्तों कि खगोलीय दूरी का सबसे बड़ा मात्रक पारसेक होता है और एक पारसेक बराबर लगभग 3.26 प्रकाश वर्ष होता है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, ये भी पूछा गया है। देखिए बहुत सारे यहाँ पे क्वेश्चन आपको मिलेंगे जो कि रिपीटेशन वाले होंगे आए हुए परीक्षा में, तो ये इसी का फायदा है कि Geography एक ऐसा टॉपिक है आपका जहाँ से क्वेश्चन अक्सर रिपीट होते हैं, और खासकर ब्रह्मांड वाला ये जो चैप्टर है, ये जो रिपीट वाले क्वेश्चन सारे हमने एक जगह ला के दिए हैं आपको, तो नोट कर लीजिएगा। आकाशगंगा जिसको कि हम लोग गैलेक्सी कहते हैं, ये गैस, बादल, धूलकण और अरबों तारों का समूह कहलाता है दोस्तों आकाशगंगा। हमारी आकाशगंगा का नाम क्या है? तो दुग्ध मेखला है।
हमारे सौरमंडल या सूर्य जिस गंगा में स्थित है उसे हम लोग दूध मेखला ही कहते हैं। आकाश गंगा की जो आकृति है वो सर्पिलाकार है, यानी कि स्पाइरल है। और आकाश गंगा की सबसे नज़दीक मंदाकिनी है, एक और जो कि मंदाकिनी नाम दिया गया है इसका, ठीक है। मंदाकिनी का नया नाम है दोस्तों देवयानी, ठीक है, याद रखेंगे, जिसको कि एंड्रोमेडा भी कहते हैं। आकाशगंगा मंदाकिनी दोस्तों याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, को सर्वप्रथम देखा गया बृहस्पति ग्रह की खोज करते समय, जी हाँ, और ये गैलीलियो ने किया था, ठीक है। नेबुला, नेबुला जो है निहारिका के नाम से जाने जाते हैं और अंतरिक्ष में धूल और गैसों का एक विशाल बादल कहता है, जिसको हम लोग नेबुला कहते हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है अभी हाल के ही दिनों में। आपको बता दें कि नेबुला क्या है, तो एक निहारिका है, ऐसे करके BPSC में ये क्वेश्चन डाला गया था। वो क्या होता है नेबुला, तो धूल और गैसों का एक विशाल बादल होता है। नंगी आंखों से दिखे दिखने वाला नेबुला एक जिसका नाम है ओरियन, है ना, ये दिख सकता है हमें। पल्सर क्या होता है, पल्सर भी क्वेश्चन पूछा गया है बिहार दरोगा में, तो तेजी से घूमने वाला न्यूट्रॉन तारा होता है दोस्तों, ठीक है, पल्सर कहते हैं उसको। ब्रह्मांड का प्रकाश स्तंभ क्या कहलाता है, तो वो पल्सर ही कहलाता है, याद रखेंगे, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। तारों में ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय संलयन कहलाता है, तो ये स्टार मार्क यहां से आपको लगाने होंगे। तारों का घटक हाइड्रोजन और हीलियम, ये क्वेश्चन बता चुके हैं। पृथ्वी का निकटतम तारा सूर्य है, ये भी बता चुके हैं। तारा पूछा गया है, समझिएगा सूर्य एक तारा होता है, सूर्य का निकटतम तारा, तो सूर्य से निकटतम तारा है दोस्तों, एक नाम है प्रॉक्सिमा सेंचुरी। सबसे चमकीला तारा तो साइरस है जिसका नाम। ग्रह पूछेगा सौरमंडल का तो शुक्र ग्रह बताइएगा, लेकिन सबसे चमकीला तारा पूछा गया यानी कि सूर्य के बारे में, तो ये साइरस नाम है इसका, जिसको डॉग स्टार भी कहते हैं। तारे का रंग सूचक होता है उसके ताप पे, मैंने जैसा कि अभी आपको बताया, तारों का टिमटिमाना प्रकाश के अपवर्तन के चलते होता है, यानी कि पृथ्वी से आप देख रहे हैं, ऐसा नहीं कि वो टिमटिमाते हैं आकाश में, है ना, जी हाँ, ये प्रकाश के अपवर्तन के चलते ये आप देख पाते हैं कि तारे टिमटिमा रहे हैं। ब्लैक होल सिद्धांत दिया किसने भाई, तो भारत से हैं ये एस चंद्रशेखर ने। एस चंद्रशेखर को नोबेल पुरस्कार दिया गया 1983 में ब्लैक होल के सिद्धांत को ही लेकर। वह सीमा जिसमें कि बाहर तारे आंतरिक मृत्यु से ग्रसित होते हैं क्या कहलाता है, तो चंद्रशेखर सीमा ही कहलाता है। तो ये तीनों क्वेश्चन जो है परीक्षा में पूछे गए हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, आ सकते हैं आपके एग्जाम में आगे भी, तो इसको ध्यान में रखिएगा। चंद्रशेखर सीमा कितनी होती है, तो वन दशमलव फोर फोर सूर्य द्रव्यमान होता है। तारों का सुंदर आकृति तारामंडल कहलाता है। तारामंडलों की कुल संख्या 89 है।
सबसे बड़ा तारामंडल सेंटोरस है, जो कि चौरानवे तारे इसमें शामिल हैं। सबसे छोटा तारामंडल हाइड्रा है, जिसमें अड़सठ तारे इसमें शामिल हैं। ध्रुव तारा भाग है किसका? तो लघु सप्तर्षि का। ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, पूछा गया है क्वेश्चन, और ये दोनों भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, इसको नोट कर लीजिएगा यहाँ से। दोस्तों दिशा निर्धारण में सहायक होता है ध्रुव तारा, चूंकि ध्रुव तारा जो है अक्सर देखा जाता है उत्तर दिशा में, तो ये सूचित करता है उत्तर दिशा को। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों धूमकेतु के, या धूमकेतु क्या है? तो धूल, बर्फ और गैसों के निर्मित एक पिंड है, ठीक है। छिहत्तर वर्षों में दिखाई देने वाला धूमकेतु, जिसको पुच्छल तारा कहते हैं, हेली उसका नाम है, अंतिम बार 1986 में दिखाई दिया था। हेली धूमकेतु जो है पुनः दिखाई पड़ेगा दो हज़ार बासठ में। आकार के अनुसार अगर देखें तो ग्रहों का क्रम किस तरह से है, तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा ग्रह हमारा बृहस्पति है और इसके पास जो है 79 उपग्रह हैं। और सबसे उसके बाद का जो ग्रह है वो शनि ग्रह है, जिसके पास सबसे ज्यादा तारा है, उपग्रह है सॉरी, तो ये 82 है, ठीक है। उसके बाद देखिए तो इससे छोटा मतलब अरुण है, वरुण है, फिर जाकर पृथ्वी है। पृथ्वी जो है हमारे सौरमंडल का पांचवा जो है सबसे बड़ा ग्रह है। फिर शुक्र है, इसकी जुड़वा बहन कहलाती है, तो लगभग समान है। फिर मंगल है, फिर उसके बाद बुध है सबसे छोटा। ये आकार की दृष्टि से हम बता रहे हैं आपको, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल और बुध, जहां पे शुक्र और बुध का कोई भी उपग्रह नहीं है, ये भी ध्यान रखिएगा, बता चुके हैं। सूर्य से दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम जो है बढ़ते क्रम में, यानी कि देखिए पहले सूर्य होता है, है ना, उसके चारों ओर परिक्रमा बुध ग्रह लगाता है, फिर शुक्र ग्रह लगाता है, और ये पृथ्वी, ये आंतरिक ग्रहों का नाम है, ठीक है, याद रखिएगा। अगर हम क्रम वाइज देखें तो सूर्य से दूरी पृथ्वी की तीसरी है, ये ध्यान रखेंगे, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है एग्जाम में। फिर बाह्य मध्य ग्रहों की बात करें तो मंगल, बृहस्पति और शनि है, और बाह्य ग्रहों की बात करें तो अरुण और वरुण है, ठीक है। एक हमारा सौरमंडल से ग्रह बाहर हो चुका है 2006 से, जिसको हम लोग प्लूटो के नाम से जानते थे, ठीक है। सूर्य का केंद्रीय भाग है दोस्तों केंद्रक, जिसको हम लोग कोर कहते हैं। सूर्य के केंद्र का तापमान लगभग 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस होता है। सूर्य की सतह का तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस है दोस्तों। और सूर्य के बाह्यतम परत जो है इसको हम लोग किरीट कहते हैं या कोरोना कहते हैं इसको, ठीक है, याद रखिए। ये क्वेश्चन आया हुआ है, कोरोना क्या है, ये क्वेश्चन अभी BPSC माल में ही पूछा गया था। तो किरीट कहते हैं इसको, बाह्यतम परत को। कोरोना जो है दोस्तों उत्सर्जित करता है एक्स किरण है, ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ठीक है। सूर्य का जो है दीप्तिमान सतह क्या कहलाता है, तो प्रकाश मंडल कहलाता है, फोटोस्फीयर कहते हैं इसको, याद रखिएगा। स्टार मार्क लगा लीजिए इस क्वेश्चन पे, डबल स्टार। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों कि प्रकाश मंडल की ऊपरी भाग जो कि प्रकाशमान नहीं होता है वर्ण मंडल कहलाता है, है ना, क्रोमोस्फीयर कहते हैं। स्टार मार्क यहाँ भी लगाएंगे। क्रोमोस्फीयर क्या होता है, तो प्रकाश मंडल का ऊपरी भाग जो कि प्रकाशमान होता नहीं होता है।
सूर्य का प्रमुख संगठक यह हाइड्रोजन और हीलियम होता है, यह कि हाइड्रोजन इकहत्तर प्रतिशत और हीलियम यहाँ पे लगभग सत्ताईस प्रतिशत होता है, अन्य तत्व यहाँ पे ढाई प्रतिशत रहते हैं। सूर्य की ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय संलयन, ठीक है, याद रखेंगे। सूर्य का आकार 109 गुना बड़ा है पृथ्वी से। सूर्य और पृथ्वी के बीच की औसत दूरी तो ये दशमलव एक सौ उनचास दशमलव पाँच नौ आठ into ten to the power six और एक सौ एक सौ उनचास दशमलव छः मिलियन किलोमीटर लगभग होता है। ये दोनों बातें रखी गई यहाँ पे। सूर्य ग्रहण होता है, सूर्य ग्रहण होता है जब सूर्य, जब सूर्य और पृथ्वी के बीच, है ना, कौन आ जाता है तो चंद्रमा आ जाता है, ठीक है, याद रखेंगे। जब सूर्य की और पृथ्वी के बीच कौन आ जाता है तो चंद्रमा आ जाता है, तो लगता है पृथ्वी पर सूर्य ग्रहण, ऐसा कहते हैं हम लोग। चंद्र ग्रहण क्या होता है तो जब सूर्य, जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में, है ना, कौन आ जाता है भाई, पृथ्वी आ जाता है, तो चंद्रमा पर जो है प्रकाश नहीं जा पाता है, इसलिए ये चंद्रमा का ग्रहण यानी कि चंद्र ग्रहण कहलाता है। चंद्रमा, चंद्रमा दोस्तों जीवाश्म ग्रह यहाँ पे कहते हैं इसको, पृथ्वी की एक परिक्रमा करता है 27 दिन 8 घंटे में, ठीक है, ये लगभग इतने दिन में एक परिक्रमा पूरा कर लेता है। जीवाश्म ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। अंतरिक्ष यात्री को आकाश दिखता है, जी हाँ बिल्कुल काला दिखेगा, आकाश नीला दिखाई देता है परिकरण के चलते, उसके कारण होता है। तो दोस्तों यहाँ से ये वन लाइनर जो नोट्स हैं वो तो समाप्त हो गए, लेकिन एक झलक यहाँ पे हम देखेंगे दोस्तों सौरमंडल के ऊपर भी, क्योंकि सौरमंडल से भी क्वेश्चन आता है एग्जाम में, और ये हमारे सौरमंडल की बात सिर्फ की गई यहाँ पे। सूर्य का मुखिया, सौरमंडल का मुखिया सूर्य कहलाता है। सौरमंडल के ग्रहों की संख्या आठ है अभी। सबसे बड़ा और सबसे भारी ग्रह है बृहस्पति, सबसे दूसरा बड़ा ग्रह है शनि, सबसे छोटा ग्रह बुध है जिसको मरकरी कहते हैं। सूर्य से सबसे निकटतम जो कि स्थिति वाला ग्रह है बुध ग्रह ही है। पृथ्वी से सबसे निकट है शुक्र ग्रह, ये ध्यान रखिए। सूर्य और पृथ्वी दोनों वाला क्वेश्चन है यहाँ पे। सूर्य और पृथ्वी के जो दूर स्थित ग्रह है वो वरुण है, यह दोनों से ज्यादा दूरी पे है। और सूर्य के पड़ोसी ग्रह शुक्र और मंगल हैं, जो कि एक मध्य ग्रह है और एक यह पृथ्वी सूर्य के आंतरिक ग्रहों में आता है। ये सर्वाधिक चमकीला और गर्म ग्रह शुक्र को वही कहते हैं। सर्वाधिक ठंडा ग्रह कहें तो वरुण हो चुका है, आप नेपच्यून जिसका नाम है। वरुण की खोज दोस्तों जॉन गैलीली ने किया था 1846 में। सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह शनि ग्रह है जो कि 82 है यहाँ पे, यहाँ पे याद रखेंगे। वो बिना उपग्रहों वाला ग्रह तो बुध है और शुक्र है, यहाँ पे कुछ डेटा गलत लिखा। सबसे अधिक ग्रह यहाँ पे शनि का है 82 ठीक है। बिना उपग्रहों वाला ग्रह बुध और शुक्र है, यहाँ पे याद रखेंगे, है ना, इसका कोई उपग्रह नहीं है। लाल और हरा ग्रह, तो लाल ग्रह कहते हैं मंगल को और हरा ग्रह कहते हैं वरुण को, ठीक है, याद रखिएगा। नेपच्यून जो है हरा ग्रह है और मंगल जो है लाल ग्रह है। पीला और नीला ग्रह, पीला ग्रह कहते हैं बृहस्पति को गैसीय चलते यहाँ पे बृहस्पति जो है पीला दिखाई देता है और पृथ्वी जो है दोस्तों यहाँ पे नीला ग्रह है। क्या है? नीला ग्रह है, तो याद रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पे। दोस्तों लेटा हुआ ग्रह अरुण को कहते हैं, यूरेनस जिसका नाम है। सर्वाधिक गैसों का घिरा हुआ ग्रह अरुण को कहते हैं, यूरेनस को कहते हैं, सर्वाधिक गैसों वाला घिरा ग्रह। यूरेनस की खोज दोस्तों हर्शले द्वारा किया गया था 1781 में। सबसे कम घनत्व वाला ग्रह शनि ग्रह कहलाता है, ठीक है। और पृथ्वी की बहन या सौंदर्य के देवता शुक्र ग्रह। देखिए एक और नया नाम देखने को आपको मिला यहाँ पे, तो यह सौंदर्य का देवता किस ग्रह को कहते हैं? तो शुक्र को। भोर या सांझ का तारा शुक्र को ही कहते हैं, जिसको इंग्लिश में वीनस कहते हैं। सबसे बड़ा उपग्रह गैनीमेड है जो कि बृहस्पति का है। और यहाँ पे देखेंगे दोस्तों सबसे छोटा उपग्रह ये डिमोस है, याद रखेंगे, ठीक है। और फोबस और डिमोस उपग्रह जो है मंगल के उपग्रह हैं, ठीक है, याद रखेंगे। और शनि का सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन होता है। शनि में वलय यानी कि छल्ला की संख्या सात है। शनि के रिंग्स की खोजकर्ता गैलीलियो ही है। सबसे तेज और सबसे धीमे गति से परिभ्रमण करने वाला ग्रह कौन सा है? बृहस्पति है तथा शुक्र ग्रह है। सबसे धीमी है ना, तेज गति करता है बृहस्पति, है ना, और धीमी गति करता है शुक्र। सबसे कम समय में सूर्य की परिक्रमा करने वाला ग्रह बुध है जो कि अट्ठासी दिन में कर लेता है। और पृथ्वी के विपरीत दिशा में यानी कि जो पूरब से पश्चिम में चक्कर लगाने वाला ग्रह शुक्र और अरुण है, है ना। तो यहाँ पे उल्टा होता है, यहाँ पे पहले जो है ना दिखाई देगा आपको सूर्यास्त, फिर सूर्योदय होता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। पृथ्वी में सबसे निकट तारा प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचने लगने वाला समय है जो कि चार दशमलव दो वर्ष का लगाता है। सूर्य और चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी पर पहुंचने में लगा समय 8.3 मिलियन मिनट है, जो कि लगभग 500 सेकेंड और 1.3 सेकेंड कहते हैं इसको, ठीक है। तो पृथ्वी से भाई सूर्य से आएगा तो इतना मिनट लगता है, और ये चंद्रमा से आने वाला जो प्रकाश है 1.3 सेकेंड है पृथ्वी पर। भू स्थिर उपग्रहों की ऊंचाई छत्तीस हजार किलोमीटर पर रखी जाती है। क्षुद्र ग्रह स्थित है मंगल बृहस्पति के बीच में। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये स्टार मार्क लगा लेंगे। सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह सेरेस, जो कि ये इसकी खोज किए थे पियाजी, और पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह जो कि चंद्रमा है। Sea of tranquillity, sea of tranquillity स्थित है चंद्रमा पर ही। बौना ग्रह कहते हैं प्लूटो को, इसको यम भी कहते हैं।
और बौना ग्रह दोस्तों सेरेस भी है और एरिस को भी कहते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। प्लूटो की खोज 1930 में की गई टैम्बेक द्वारा। ग्रहों की श्रेणी से हटाया गया इसको 2005-6 में, यह प्राग की एक बैठक के द्वारा। तो ये हमारे सौरमंडल का एक शॉर्ट नोट्स है और बाकी सारे जो शॉर्ट नोट्स हैं ये हमारे जी हाँ ब्रह्मांड से संबंधित है। तो ब्रह्मांड और हमने देखा आज का टॉपिक था हमारा हमारा सौरमंडल, जिनसे जुड़े हुए प्रश्न भी हमने देखे हैं। आपको यहाँ पे डेली 10 बजे सुबह आपको यह अपडेट मिल जाएगा आपकी परीक्षा से संबंधित। जी हाँ दोस्तों, अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।